Hello everyone, welcome back to our channel StudyIQ Judiciary. This is me Arjita. And आज के इस पर्टिकुलर सेशन में बात करेंगे एक सवाल के बारे में जो कि मुझसे कई बार काफी फ्रीक्वेंटली पूछा जाता है कि अगर हम पहले से शादीशुदा हैं, अगर हम पहले से मैरिड हैं, ठीक है, सत्रह है ना, अगर हम पहले से शादीशुदा हैं, अगर हम पहले से मैरिड हैं, ठीक है, और ऐसे में अगर हम दूसरी शादी करते हैं तो क्या वो दूसरी दूसरी शादी एक ऑफेंस मानी जाएगी, यानी कि गुनाह मानी जाएगी? अब देखिए, इस चीज का भी कोई सिंपल सा आंसर नहीं है, कोई सिंपल सा जवाब नहीं है, क्योंकि इसके भी अलग-अलग सिचुएशंस होती हैं। कुछ सिचुएशन है जहां पे आपकी दूसरी शादी जो है वो ऑफेंस मानी जाएगी, उसके लिए आपको सजा दी जा सकती है। कुछ सिचुएशन ऐसी है जहां पे पहली शादी के रहते अगर आप दूसरी शादी करते भी हो तो उसे ऑफेंस नहीं माना जा सकता, उसके लिए आपको कोई सजा नहीं होगी। तो एग्जैक्टली कब ये ऑफेंस होगा, कब नहीं होगा, उसके बारे में आज के सेशन में हम बात करेंगे। और एक दूसरा और एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट जो इस केस में मैं डिस्कस करने वाली हूं एक जजमेंट के साथ, वो ये है कि बहुत सारे लोगों को, अगर मैं हिंदू मैरिज एक्ट में बात करूं तो बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि अगर हमने पहली शादी में तलाक ले लिया, डिवोर्स ले लिया, और डिवोर्स लेने के तुरंत बाद अगर हम दूसरी शादी कर लेते हैं तो वो दूसरी शादी आपकी वैलिड हो जाएगी। तो मैं ये चीज भी आपकी, आपका डाउट क्लियर कर दूं यहाँ पे कि शादी, अगर पहली शादी से आपने तलाक ले लिया है, डिवोर्स ले लिया है, तो उसके तुरंत बाद अगर आप दूसरी शादी करते हो तो वो दूसरी शादी भी आपकी कैंसिल की जा सकती है, उसको भी वॉइड डिक्लेयर किया जा सकता है। अब ये क्यों होता है और इसकी क्या वजह है, तो इसके बारे में आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे। लेकिन सेशन स्टार्ट करने के पहले तो गाइज, अगर आपने अभी तक मेरे साथ इंस्टाग्राम एंड टेलीग्राम पर कनेक्ट नहीं किया है तो जल्दी से कनेक्ट कर लो, ताकि अगर आपका कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है तो उसे आप यहाँ पे पूछ सकते हो। एंड जो भी मेरे आगे आने वाले सेशंस होंगे उनकी इंफॉर्मेशन आपको टेलीग्राम के थ्रू मिलती रहेगी। एंड आप में से जो लोग judiciary एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो गाइज StudyIQ Judiciary का जो नया फाउंडेशन बैच एट है ये ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। आप प्रीलिम्स से लेके इंटरव्यू तक की प्रिपरेशन इस कोर्स में कर सकते हो। इंग्लिश और हिंदी मीडियम दोनों के लिए कोर्स आपका अवेलेबल है। और अभी इस कोर्स में एनरोल करने का बेस्ट टाइम है क्योंकि आज और कल चल रही है दशहरा की सेल, जहां पे ये कोर्स आपको बाईस हजार नौ सौ निन्यानवे के अमाउंट में मिल जाएगा दो साल की वैलिडिटी के साथ। और अगर आपको तीन साल की वैलिडिटी चाहिए तो सत्ताईस हजार नौ सौ निन्यानवे में आपको ये कोर्स तीन साल के लिए भी मिल जाएगा। तो वैसे इस कोर्स का जो प्राइस है ये चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे था, अभी क्योंकि सेल चल रही है तो आपको कम प्राइस में कोर्स दिया जा रहा है। और एक ही डिस्काउंट कोड है जिससे आपको मिलेगा ये price, that is A R J, यानी मेरे नाम के स्टार्टिंग के तीन अक्षर। बाकी वेबसाइट कहाँ पे है, आप इनरोल कैसे करोगे और क्या-क्या चीजें इनरोल करने के बाद आपको मिलेंगी, ये सब कुछ मैं एक बार आपको सेशन के एंड में एक्सप्लेन कर दूंगी, ठीक है।
अब देखिए पहले इस केस को यहाँ पे समझ लेते हैं। इस केस में क्या हुआ कि एक महिला थी, ठीक है, इनकी पहली शादी हुई, इन्होंने पहले हस्बैंड से यहाँ पे शादी की और शादी के बाद इन्होंने क्या किया, तलाक ले लिया। तो 2008 में इन्होंने पहले पति से जो है वो तलाक ले लिया, ठीक है। अब देखिए तलाक में भी क्या होता है कि जब आप कोर्ट से जाके तलाक लेते हो तो ऐसा नहीं है कि कोर्ट ने तलाक दिया तो वो तलाक आपका फाइनल हो गया, क्योंकि हो सकता है कि जो ऑपोजिट पार्टी है यानी जिनसे आपने तलाक लिया है वो इस तलाक के फैसले को चैलेंज कर सकते हैं हायर कोर्ट में, यानी कि अपील में लेके जा सकते हैं। तो वही चीज यहाँ पे पहले पति ने भी की। जैसे ही महिला ने तलाक लिया, महिला को तलाक मिला, पति ने क्या किया, उस तलाक को चैलेंज कर दिया कोर्ट में जाके, यानी कि अपील फाइल कर दी। अब महिला को पता था कि मेरा जो पहला तलाक है उस पर अपील फाइल हुई हुई है, ठीक है, वो मामला अभी भी खत्म नहीं हुआ है, बट पहले तलाक के अपील को के पेंडिंग चलते चलते महिला ने यहाँ पे क्या की, दूसरी शादी फिर से कर ली 2009 में यहाँ पे। अब ऐसे में क्या हुआ कि कुछ समय के बाद जो दूसरा पति था, तो दूसरा पति कोर्ट में गया और दूसरे पति ने बोला कि सर ऐसा है, ये जो मेरी वाइफ है, जो ये लेडी है, इसने मुझसे तब शादी की थी जब इसका पहला डिवोर्स जो है वो फाइनलाइज नहीं हुआ था, यानी जो पहले डिवोर्स का मामला है, जो इशू है, वो ऑलरेडी पेंडिंग था, कोर्ट में उसका फैसला अभी चल रहा था, ठीक है, और उसके रहते रहते इसने मुझसे क्या की, दूसरी शादी यहाँ पे कर ली। तो अब मुझे हमारी ये जो शादी है, दूसरी शादी है, इसे मुझे क्या करना है, कैंसिल करवाना है, एनल करवाना है, यानी कि दूसरी शादी कानून की आँखों में मान्य ना मानी जाए, वैलिड ना मानी जाए, मुझे ऐसा यहाँ पे करवाना है। तो फैमिली कोर्ट ने बोला कि हाँ भाई बिल्कुल बात सही है कि अगर आपके पहले पति से जो आपकी शादी थी उस शादी को अभी अगर प्रॉपर तरीके से खत्म नहीं किया गया है, आपको तलाक मिला लेकिन आपके पहले पति ने क्या किया, उस तलाक को चैलेंज कर दिया, यानी कि अपील फाइल कर दी, यानी अभी भी वो मामला पेंडिंग है, अभी भी वो मामला आपका फाइनलाइज नहीं हुआ है। तो पहले शादी के पेंडिंग रहते रहते आप यहाँ पे दूसरी शादी कर लेते हो तो फिर दूसरी शादी तो सीधी सी बात है, उसको वैलिड नहीं माना जा सकता, वो तो नल एंड वॉइड यहाँ पे मानी जाएगी। तो महिला आई दिल्ली हाई कोर्ट में और महिला ने दिल्ली हाई कोर्ट में बोला कि सर ये तो गलत है, मैंने शादी की थी, मेरे को तलाक मिल गया था और तलाक मिलने के बाद मैंने दूसरे पति से यहाँ पे, दूसरे आदमी से यहाँ पे शादी की। तो दिल्ली हाई कोर्ट ने बोला कि देखिए मैडम, हिंदू मैरिज एक्ट में ना एक कानून है, एक लॉ है, जिसके बारे में मैं अभी आपको बताऊँगी, ठीक है। उसमें साफ-साफ ये लिखा हुआ है कि जब किसी भी हस्बैंड या वाइफ को तलाक मिलता है, डिवोर्स मिलता है, तो डिवोर्स मिलने के तुरंत बाद आप जाके दूसरी शादी यहाँ पे नहीं कर सकते, आपको कुछ समय वेट करना पड़ता है, रुकना पड़ता है। वो इसलिए कि भाई आपको तो तलाक मिल गया, लेकिन जो आपका पति या पत्नी है उन्होंने अगर उस तलाक के फैसले को चैलेंज कर दिया, उस पर अपील अगर फाइल कर दी, यानी कि वो मामला अभी भी सेटल नहीं हुआ है, वो मामला अभी भी चल रहा है, तो ऐसे में आप दूसरी शादी नहीं कर सकते, और अगर आप करोगे ऐसे में दूसरी शादी तो वो वैलिड नहीं मानी जा सकती। तो कोर्ट ने यहाँ पे क्या बोला, कोर्ट ने यहाँ पे बोला कि देखिए महिला को दूसरी शादी करते समय पता था कि मेरा जो पहला तलाक हुआ है, जो डिवोर्स हुआ है, वो मामला अभी भी कोर्ट में चल रहा है। तो जो सेक्शन 15 है हिंदू मैरिज एक्ट का, वो इस चीज को साफ-साफ बताता है। तो यानी कि इसको एक तरीके से ऐसा ही माना जाएगा कि आपका पहला पति था और आपने पहले पति के रहते रहते दूसरी शादी कर ली, और दूसरी शादी वैसे भी वैलिड नहीं मानी जाती है, जो कि सेक्शन पांच हिंदू मैरिज एक्ट में दिया गया है कि भाई अपने पहले पति या पत्नी के रहते हुए आप दूसरी शादी नहीं कर सकते हो, वो दूसरी शादी की कोई भी वैल्यू नहीं होगी। अब ये कौन सा कानून है ये भी मैं आपको बता देती हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोगों को, लाइक I said, जब मेरी पर्सनली भी बहुत सारे लोगों से बात होती है तो उनको ऐसा लगता है कि अच्छा हमने शादी की और शादी में हमने तलाक लिया और जैसे ही हमको कोर्ट से तलाक मिला बस अब हम तुरंत अगले दिन जाके किसी दूसरे पर्सन से शादी कर सकते हैं। आप ऐसा नहीं कर सकते। ये सेक्शन पंद्रह में हिंदू मैरिज एक्ट में साफ साफ दिया है। इसमें आपको बताया गया है कि जिस व्यक्ति को तलाक मिला है वो दूसरी शादी कब कर सकता है, वो दूसरी वापस से शादी कब कर सकता है। तो इसमें क्या लिखा हुआ है कि भाई जब आपकी शादी को खत्म कर दिया गया है, आपको तलाक देके, आपको डिवोर्स देके जो है वो आपकी शादी एंड कर दी गई है, लेकिन अगर उस तलाक के फैसले के अगेंस्ट अपील फाइल कर दी जाती है, ठीक है, तो जब तक वो अपील आपकी पेंडिंग है, जब तक वो अपील आपकी कोर्ट में पेंडिंग है, तब तक आप दूसरी शादी यहाँ पे नहीं कर सकते। और अगर जैसे जो अपील फाइल करने का पीरियड होता है, मान लेते हैं कि कोर्ट ने आज आपको तलाक दिया और अपील फाइल करने का एक उदाहरण दे रही हूं मैं, ठीक है, तो आपके पास जो अपील फाइल करने का समय है वो तीस दिन का है, ठीक है। अगर ये तीस दिन में भी आपका पति या पत्नी अपील फाइल नहीं करता है तो उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, दूसरी शादी यहाँ पे कर सकते हैं। तब आपको राइट मिलता है दूसरी शादी करने का। तुरंत तलाक मिलते से ही आप यहाँ पे दूसरी शादी नहीं कर सकते हो, खास करके जब आपको पता है कि आपके हस्बैंड या वाइफ ने आपके तलाक के जजमेंट को, फैसले को चैलेंज कर दिया है हायर कोर्ट में जाके। तो यहाँ पे कोर्ट का क्या कहना था कि भाई वाइफ को तो यहाँ पे पता था कि हस्बैंड ने क्या किया है, उसकी दूसरी हस्बैंड ने जो है उसकी पहली शादी को यहाँ पे, पहले तलाक को जो है यहाँ पे कोर्ट में चैलेंज किया हुआ है। तो ये जानते हुए अगर आप दूसरी शादी कर रहे हो, ठीक है, तो ये तो उसी के बराबर हो गई कि मतलब पहली शादी एग्जिस्ट कर रही है और फिर भी आपने जाके दूसरी शादी यहाँ पे कर ली। अब हाइट्स, हाइट्स देखिए आप इस केस में, ठीक है, हाइट्स ये थी कि भाई एक तरफ पत्नी बोल रही है कि मैंने दूसरी शादी की जब मैंने पहले पति से यहाँ पे तलाक ले लिया, ठीक है, उसके बाद पत्नी ये भी एक्सेप्ट कर रही है कि तलाक मिलने के बाद भी मैंने अपने पहले पति के ऊपर मेंटेनेंस का केस भी फाइल किया और मुझे मेंटेनेंस भी यहाँ पे मिल गया। तो भाई जब आप किसी पर्सन से मेंटेनेंस मांग रहे हो, यानी कि आप भी एक्सेप्ट करते हो कि वो पर्सन आपका पति है, है ना, तो अगर आपका सेकंड हस्बैंड है तो फिर आप पहले हस्बैंड से जाके मेंटेनेंस क्यों क्लेम कर रहे हो? यानी आप कहीं ना कहीं अभी भी ये चीज एक्सेप्ट करते हो कि आपकी पहली शादी यहाँ पे खत्म नहीं हुई थी। तो कोर्ट ने यहाँ पे बोला कि देखिए ऐसे में जो ये आपकी Second Marriage है इसको कानून रिकॉग्नाइज नहीं कर सकता, इसको कोर्ट यहाँ पे रिकॉग्नाइज नहीं कर सकता और आप ऐसा नहीं कर सकते। तो जैसे कि सिंपल तरीके से अगर मैं आपको समझाऊं तो बेसिकली अगर आपको तलाक मिलता भी है, आपकी शादी को खत्म कर भी दिया जाता है, तो भी तुरंत आप जाके दूसरी शादी नहीं कर सकते। एक समय है, एक पीरियड है जो आपको वेट करना पड़ता है और उस समय के निकल जाने के बाद ही, जो कि सेक्शन पंद्रह में लिखा है हिंदू मैरिज एक्ट के, उस समय के निकल जाने के बाद ही आप यहाँ पे दूसरी शादी कर सकते हैं। अदरवाइज वो दूसरी शादी इसी बराबर मानी जाएगी कि आपने पहले पति या पत्नी के रहते दूसरी शादी यहाँ पे कर ली, जो कि सेक्शन पांच हिंदू मैरिज एक्ट के अगेंस्ट है। क्योंकि सेक्शन पांच में लिखा है कि भाई जब आप शादी कर रहे होते हैं उस टाइम पे आपका कोई भी पति या पत्नी, यानी पहले आज जो हस्बैंड और वाइफ है वो एग्जिस्ट नहीं कर रहा होना चाहिए। अगर आप कर रहे हैं तो फिर ये सेक्शन 11 के जो है वो विरुद्ध है, सेक्शन 11 के ये अगेंस्ट है और सेक्शन 5 के भी अगेंस्ट है। और ऐसे में आपके ऊपर जो है bigamy का केस भी फाइल किया जा सकता है। तो देखिए बेसिकली अगर किसी व्यक्ति को दूसरी शादी करनी भी होती है तो उसके दो वो होते हैं, दो सिचुएशंस होती है। पहला तो ये कि भाई अगर जो आपका फर्स्ट हस्बैंड या वाइफ है उनकी डेथ हो गई है तो तो ऐसे में आप बिल्कुल दूसरी शादी कर सकते हो, ठीक है। अगर आपने अपने पहले हस्बैंड या वाइफ से डिवोर्स ले लिया है, ठीक है, और वो डिवोर्स जो है वो फाइनल हो चुका है, उस डिवोर्स में अब ना तो कोई अपील हो सकती है ना ही उसको चैलेंज किया जा सकता है, वो डिवोर्स अब फुल और फाइनल हो चुका है, तो भी आप क्या कर सकते हैं, दूसरी शादी यहाँ पे कर सकते हैं। ये दो सिचुएशंस होती हैं आपके सामने, ठीक है। अब अगर हम बात करें तो दूसरी शादी जो है वो करना, जैसे कि मैंने आपको बताया कि 494 में इसको एक ऑफेंस भी माना जाता है कि भाई अपने पति या पत्नी के रहते अगर आप दूसरी शादी करते हो तो ये भी 494 में आपका एक ऑफेंस है। लेकिन अब जैसे कि मैंने आपको ये भी बताया कि भाई कुछ कुछ सिचुएशंस ऐसी भी होती हैं जहां पे आपकी पहली शादी के रहते हुए, आपके हिसाब से आपकी पहली शादी के रहते हुए दूसरी शादी एक ऑफेंस नहीं मानी जाती। तो इसके लिए अगर मैं एक उदाहरण देके आपको समझाऊं तो आजकल क्या चलने लगा है कि कुछ लोग जो हैं वो किसी मंदिर में नहीं जाते शादी करने के लिए, ठीक है, वो कोर्ट में नहीं जाते शादी करने के लिए, वो आपस में एक मैरिज अग्रीमेंट कर लेते हैं कि हाँ भाई हमने कॉन्ट्रैक्ट बन, बनवा लिया, उस कॉन्ट्रैक्ट में हमने लिख लिया कि ठीक है आज से हम पति पत्नी हैं और हमारे जो राइट्स हैं, ऑब्लिगेशंस हैं, ड्यूटीज हैं एक दूसरे की तरफ, वो पति पत्नी की तरह यहाँ पे होंगे। आपने एक मैरिज अग्रीमेंट करके यहाँ पे शादी कर ली। अब देखिए आपने तो शादी कर ली, आपके हिसाब से तो आपकी शादी हो गई, आपके हिसाब से आप एक दूसरे को पति पत्नी भी मानते हो, लेकिन कानून आपकी उस शादी को रिकॉग्नाइज नहीं करता। आपके हिसाब से आप मैरिड हो लेकिन कानून के हिसाब से आप यहाँ पे मैरिड नहीं हो, ठीक है। तो अगर आपकी ये जो शादी है ये वैलिड ही नहीं है कानून की नजरों में, और इस शादी के रहते रहते अगर आप दूसरी शादी कर लेते हैं तो वो दूसरी शादी आपकी जो है वो वैलिड मानी जाएगी, क्योंकि जो पहली शादी है आपकी वो वॉइड है, उसको कानून रिकॉग्नाइज नहीं करता, आप बेशक उसको रिकॉग्नाइज करते होगे। तो पहली सिचुएशन तो ये हो जाती है जब आपका दूसरा शादी, दूसरी शादी करना एक ऑफेंस नहीं माना जाएगा, या कब आपकी दूसरी शादी एक वैलिड शादी मानी जाएगी अगर आपकी पहली शादी वैलिड नहीं है, अगर पहली शादी को आपका कानून या कोर्ट जो है वो रिकॉग्नाइज नहीं करता है। इसमें अब और भी सिचुएशंस आ जाती हैं, जैसे कि अगर जो आपका पहली शादी से हस्बैंड या वाइफ है वो कम से कम सात साल के लिए आपकी लाइफ से गायब है, मतलब सात साल हो चुके हैं, पिछले सात साल से आपको नहीं पता है कि वो पर्सन कहाँ पे है, जिंदा भी है कि मर गया है, किसी ने उस व्यक्ति के बारे में नहीं सुना है, तो ऐसे में भी भले ही आपकी जो पहली शादी है वो एग्जिस्ट कर रही है, बट इस सिचुएशन में भी आप क्या कर सकते हो, जाके दूसरी शादी यहाँ पे कर सकते हो, क्योंकि सात साल या सात साल से ज्यादा का जो है वो समय यहाँ पे निकल चुका है। तो ऐसे में जो कोर्ट है वो भी इस चीज को प्रिज्यूम कर लेता है कि भाई मे बी वो जो पर्सन है उसकी डेथ हो चुकी होगी यहाँ पे, क्योंकि सात साल जो है, सात साल से ऊपर का समय निकल चुका है, किसी को पता ही नहीं है कि वो कहाँ है, आपके किसी रिश्तेदार ने, किसी घर वाले ने सुना भी नहीं है उनके बारे में, कहाँ है, कहाँ रह रहे हैं, नोबडी हैज एनी क्लू, ठीक है। तो बेसिकली सिंपल तरीके से आपको यहाँ पे आंसर देने के लिए, ठीक है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि अगर आपकी पहली शादी एग्जिस्ट कर रही है, ठीक है, पहली शादी से अगर आप प्रॉपर तरीके से तलाक नहीं लेते हैं, प्रॉपर तरीके से डिवोर्स नहीं लेते हैं, ठीक है, आप जैसे कि मैंने आपको बताया आपने तलाक लिया भी, लेकिन अगर वो तलाक अभी भी जो है वो अपील में पड़ा हुआ है, यानी अभी भी उसको कोर्ट में चैलेंज किया गया है, तो वो तलाक ऐसा समझ लो कि ना के बराबर ही माना जाएगा। मतलब अभी भी वो तलाक का जो मामला है आपका कोर्ट में पेंडिंग है, उसको ऐसा ही माना जाएगा, यानी अभी भी आप अपने पहले पति या पत्नी से अलग नहीं हुए हैं। तो ऐसे में भी आप यहाँ पे दूसरी शादी नहीं कर सकते हो। दूसरी शादी करने का एक ही सोल्यूशन होता है कि या तो प्रॉपर तरीके से डिवोर्स हो जाए, जहाँ पे चीजें फुल और फाइनल हो चुकी हैं, अब उसमें कोई भी गुंजाइश नहीं है आपके साथ में रहने की, या फिर पहले हस्बैंड या वाइफ की यहाँ पे डेथ हो चुकी है। और तीसरा जो मैंने आपको रास्ता बताया वो यही होता है कि भाई पहली शादी के रहते दूसरी शादी इंसान तभी कर सकता है जब आपकी पहली शादी को कानून रिकॉग्नाइज ही ना करे, कोर्ट उसको रिकॉग्नाइज ही ना करे, जो कि Section 494 में एक एक्सेप्शन भी आपका बताया गया है। सो आई होप ये केस, ये पूरा जो जजमेंट है ये आपको क्लियर हो गया होगा, समझ में आ गया होगा। नाउ जैसे कि मैंने आपको सेशन के स्टार्टिंग में बताया था कि गाइज आप में से जो लोग Judiciary एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, वो कोई सा भी Judiciary एग्जामिनेशन हो, आप फाउंडेशन बैच में इनरोल कर सकते हो, बैच नंबर 8 में, जिसमें आपको प्रीलिम्स से लेके इंटरव्यू तक की पूरी प्रिपरेशन करवाई जाएगी और इंग्लिश और हिंदी मीडियम दोनों में ये कोर्स आपका अवेलेबल है, ठीक है। और अभी बेस्ट टाइम है आपके लिए इनरोल करने का, क्योंकि अभी चल रही है दशहरा की सेल, तो ये सेम कोर्स आपको जो है बहुत ही अफोर्डेबल प्राइसिंग में और बहुत ही कम प्राइस में मिल जाएगा। और इसमें अगर आप इनरोल करना चाहते हो तो इनरोल करने का जो प्रोसेस है वो बहुत ही सिंपल सा है कि आपको बस जाना है गूगल पे और सर्च करना है StudyIQ Judiciary, ठीक है। सर्च करके थोड़ा सा नीचे जाइएगा और इस लिंक के ऊपर क्लिक करना है आपको, और जैसे ही आप इस लिंक पे जाके इस वाले कोर्स पे क्लिक करोगे तो ये है हमारा फाउंडेशन बैच नंबर 8। तो इस कोर्स में आपको लाइव क्लासेस मिलेंगी, ऑनलाइन क्लासेस हैं, यानी कि आप घर से Judiciary एग्जाम्स की तैयारी कर सकते हो, ठीक है, कहीं जाने की जरूरत नहीं है, रिलोकेट करने की जरूरत नहीं है। प्लस इन क्लासेस में आप अपने डाउट्स और सवाल भी क्लास में ही जो है वो पूछ सकते हो। आपको सिर्फ अपने आप को अनम्यूट करना रहेगा और जो क्वेश्चन है, जो डाउट है, वो क्लास में आप फैकल्टी से पूछो। ऑल्सो ये फाउंडेशन बैच है, यानी जो भी कुछ हम इस कोर्स में आपको पढ़ा रहे हैं वो जीरो से है, बेसिक से है और डिटेल में है, ठीक है, प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू के लिए। प्लस इस कोर्स में आपको डेली, अ, एमसीक्यू प्रैक्टिस करवाई जाएगी, प्रीलिम्स और मेंस के नोट्स आपको मिलेंगे, मेंटोरशिप आपको मिलेगी, mains answer writing, judgement writing कैसे करना है ये भी सिखाया जाएगा, ठीक है, जीके और करंट अफेयर की क्लासेस, लीगल करंट अफेयर, आपके Local Laws, आपकी लैंग्वेजेस, हिंदी, इंग्लिश, मतलब A to Z each and everything आपको इस कोर्स में प्रोवाइड करवाया जाएगा। और एक अच्छी बात इस कोर्स की ये भी है कि यहाँ पे हर स्टूडेंट के पास अपना खुद का एक पर्सनल मेंटोर भी होगा। तो आपके जो भी डाउट्स हैं, जो भी क्वेश्चन है, कोई भी क्वेरी है क्लास के बाद में भी है, तो आप उसे अपने मेंटोर से भी डिस्कस कर सकते हो, ठीक है। तो इनरोल अब आप कैसे करोगे?
आपको जाना है बाय now पे। बाय now पे जाओगे तो ये कोर्स ऐसे बहुत ही महंगा सा दिखेगा, थर्टी एट थाउजेंड का दिखेगा, लेकिन थर्टी एट का है नहीं। तो आपको क्या करना है, ऐड प्रोमो कोड लिखा है उसके ऊपर क्लिक करिए और लेफ्ट साइड पे देखिए, ठीक है, लेफ्ट में सबसे नीचे एक बॉक्स बना होगा जिसपे लिखा होगा क्या, एंटर कूपन कोड, ठीक है। यहाँ पे जाके आपको क्या करना है, ए आर जे टाइप करना है, मेरे नाम के स्टार्टिंग के तीन अक्षर, और इसको अप्लाई करना है। और जैसे ही आप ए आर जे यहाँ पे टाइप करोगे तो ट्वेंटी टू ट्रिपल नाइन में पूरा कोर्स आपको मिल जाएगा दो साल की वैलिडिटी के साथ। मैंने जैसे कि बताया, वैसे इस कोर्स का प्राइस ट्वेंटी फोर ट्रिपल नाइन है, बट क्योंकि आज और कल दशहरा की सेल है तो आपको ट्वेंटी टू ट्रिपल नाइन में पूरा कोर्स मिल जाएगा। दस से बारह महीने में आपका सिलेबस हम कंप्लीट करवा देंगे, बट कोर्स का एक्सेस जो है वो आपके पास दो हज़ार पच्चीस तक रहेगा। तो जितनी लाइव क्लासेस आपकी हुई थी आप इनको दो हज़ार पच्चीस तक रिकॉर्डेड फॉर्म में एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। और अगर आप इसी कोर्स को तीन साल की वैलिडिटी के लिए लेना चाहते हो तो ट्वेंटी सेवन ट्रिपल नाइन के अमाउंट में आप इस कोर्स को तीन साल के लिए भी ले सकते हो। Same A R J discount code आपको यहाँ पे यूज करना पड़ेगा। अ, तो आप में से जो लोग मेरी मेंटोरिंग और मेरी गाइडेंस में तैयारी करना चाहते हैं उसका एक ही डिस्काउंट कोड है, दैट इज ए आर जे, मेरे नाम के स्टार्टिंग के तीन अक्षर। एंड जैसे ही कोई स्टूडेंट लाइव बैच में एनरोल करता है तो StudyIQ Judiciary का जो महापैक का कोर्स है ये आपको लाइव बैच के साथ एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। तो महापैक बेसिकली हमारा पेन ड्राइव कोर्स है, रिकॉर्डेड क्लासेस वाला कोर्स है, जिसमें सोलह स्टेट्स की Judiciary का पूरा सिलेबस रिकॉर्डेड फॉर्म में अवेलेबल है, ठीक है। तो लाइव बैच के साथ आपको ये भी फ्री ऑफ कॉस्ट इंक्लूडेड मिल जाएगा। एंड यहाँ पे नीचे अलग-अलग स्टेट्स के इंडिविजुअल स्टेट स्पेसिफिक कोर्सेज भी आपको दिख जाएंगे जिनमें रिकॉर्डेड क्लासेस अवेलेबल हैं। सो गाइस, किसी भी कोर्स के लिए आप जाएं, StudyIQ Judiciary के एक ही डिस्काउंट कोड है जो आपको याद रखना है, दैट इज ए आर जे। और लाइव बैच के लिए इनरोल करना है तो ये जल्दी से कर लो क्योंकि कल लास्ट डेट है सेल का, अदरवाइज ये जो प्राइजेस आपको दिख रहे हैं अभी स्क्रीन पे ये बढ़ जाएंगे, इंक्रीज हो जाएंगे, ठीक है। So this is all from my end in this particular session. Thank you so much once again. Session अगर अच्छा लगा इसे लाइक करिए, इसे शेयर करिए, एंड चैनल अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। So I will see you guys soon, तब तक के लिए टेक केयर।